हेलो दोस्तों, आज हम हाजिर हैं एसबीआई का एसडब्ल्यूपी प्लान लेकर और आज वह एसबीआई का बेस्ट एसडब्ल्यूपी प्लान होगा। एसडब्ल्यूपी प्लान का मतलब होता है सिस्टमेटिक विथड्रॉल प्लान, यानी यदि आपके पास कुछ मोट रकम है और आपने एक बार किसी म्यूचुअल फंड में इन्वेस्ट कर दिया और वहां से आप हर महीने कुछ अमाउंट हर महीने निकालिए जिससे आपका खर्चा चले, जिससे आपकी परवरिश हो और वो भी पैसा धीरे धीरे करोड़ों में तब्दील हो जाए। तो आज हम इसी टॉपिक पे चर्चा करने वाले हैं, तो वीडियो को अंत तक देखिएगा ताकि आपसे कोई चीज़ मिस्टेक नहीं हो। तो आज हमने लिया है एसबीआई का बेस्ट एसडब्ल्यूपी प्लान। तो एसबीआई के बेस्ट एसडब्ल्यूपी प्लान में आप एसबीआई के किस म्यूचुअल फंड में इन्वेस्टमेंट करेंगे इस पर मैं चर्चा करूंगा। ये एसबीआई का कौन सा फंड होगा ये मैं बाद में आपको लिख दूंगा यहाँ पर, इसीलिए आपको अंत तक बने रहना है। और जो मैंने एसबीआई का म्यूचुअल फंड लिया है एसडब्ल्यूपी प्लान के लिए, उस म्यूचुअल फंड का ऑल टाइम रिटर्निंग जो है पंद्रह पॉइंट उनचालीस परसेंट है। यानी किसी भी म्यूचुअल फंड में यदि आप एसआईपी कर रहे हैं, लमसम कर रहे हैं या एसडब्ल्यूपी कर रहे हैं, खास करके एसडब्ल्यूपी में यदि आप इन्वेस्टमेंट करने जा रहे हैं तो किसी भी म्यूचुअल फंड का एक साल, तीन साल और पाँच साल का रिटर्निंग नहीं देखना है, आपको उसका ऑल टाइम रिटर्निंग देखना है। क्योंकि जब से वह म्यूचुअल फंड लॉन्च होता है तब से वर्तमान स्थिति तक यानी अभी तक उसने कितना रिटर्निंग बना कर दिया है और ऑल टाइम रिटर्निंग के आसपास ही उसका रिटर्निंग हमेशा रहता है, कुछ ऊपर नीचे हो सकता है। तो इसीलिए मैं कहता हूं कि ऑल टाइम रिटर्निंग को देखना है, उसी के हिसाब से आपको कैलकुलेशन करना है। तो जिस म्यूचुअल फंड को लिया हूं उसका ऑल टाइम रिटर्निंग जो है पंद्रह पॉइंट उनचालीस परसेंट है और मान लेते हैं कि इस म्यूचुअल फंड में आप इन्वेस्टमेंट करेंगे दस लाख रुपया, यानी आपके पास दस लाख रुपए है, एक बार में किसी म्यूचुअल फंड में इन्वेस्ट कर दीजिए और इन्वेस्टमेंट के एक साल के बाद इनकम शुरू कीजिएगा, क्योंकि आप एक साल छोड़ दीजिए ताकि कुछ ग्रोथ भी कर जाएगा और आपको जो है ए, क्या बोलते हैं उसको, एक्स्ट्रा चार्ज जो लगता है एग्जिट लोड, वो चार्ज नहीं लगेगा। तो एक साल के बाद आप निकाल सकते हैं। तो 10 लाख रुपया आपने इन्वेस्टमेंट कर दिया और रिटर्निंग ऑल टाइम उसका है पंद्रह पॉइंट उनचालीस परसेंट। हमने जो है पंद्रह परसेंट का कैलकुलेशन रखा है, तो पंद्रह परसेंट के हिसाब से विथड्रॉल अमाउंट आपका हो जाएगा दस हज़ार रुपया पर मंथ, टेन के, यानी दस हज़ार रुपया आप दस लाख रुपया एक बार में इन्वेस्ट कर दिए, दस हज़ार रुपया हर महीने आप निकाल रहे हैं, हर महीने निकालिए जिससे आपका खर्चा चले। दस साल तक आप दस हज़ार रुपया निकालते गए तो आप टोटल जो है दस सालों में बारह लाख रुपया निकाल लिए। देखिए जमा किए दस लाख और निकाल लिए बारह लाख।
और फिर भी उसका फाइनल वैल्यू जो है, यानी आपका पैसा 10-12 लाख तो निकाल भी लिए, अब फिर भी वह पैसा बढ़कर चौदह लाख पैंतालीस हजार आठ सौ इकतीस रुपया हो गया। यानी आपको 12 लाख निकालने के बाद भी इतना पैसा आपके अकाउंट में बचा हुआ है। अब बात कर लेते हैं कि इसी को, यानी दस हजार के महीने को आप कंटिन्यू 20 साल तक निकालते गए, यानी दस हजार का महीना 20 साल निकाले तो 20 सालों में आपने पैसा निकाल लिया 24 लाख। देखिए इन्वेस्टमेंट किए थे 10 लाख, आप 20 साल में निकाल लिए 24 लाख, फिर भी आपके पास जो फाइनल वैल्यू बचेगा वह बचेगा बत्तीस लाख उनचास हजार चार सौ अड़सठ रुपया। अब बात कर लेते हैं कि इसी को कंटिन्यू आदि 25 साल रखते हैं, यानी दस हजार हर महीने निकाल कर बैठ कर खा रहे हैं, 25 साल तक यदि दस हजार निकालते गए और बाकी पैसों को छुआ नहीं, उसको वहीं रहने दिए, तो 25 साल में आप टोटल 30 लाख रुपया निकाल लेंगे और फिर भी आपके पास जो टोटल वैल्यू बचेगा, फिर भी आपके अकाउंट में जो पैसा बचेगा वो बचेगा छियानवे लाख बहत्तर हजार पाँच सौ चौंतीस रुपया। और इसी को यदि 5 साल और कंटिन्यू कर दिए, यानी आपने 10 लाख लगा दिया, आराम से बैठ के अपना ज़िंदगी काट रहे हैं, 30 साल तक यदि आप दस हज़ार का महीना निकाल कर और खाते गए, फिर भी 30 सालों में आपने निकाल लिया 36 लाख रुपया, दस हज़ार के महीना से आप जोड़ लीजिएगा 36 लाख रुपया निकाल लिया, और फाइनल वैल्यू जो आपका बच गया 30 साल बाद वह हो गया एक करोड़ पाँच लाख छियालीस हजार एक सौ छियासी रुपया। अब देखिए हमने तो आपको बोर्ड पर दिखा दिया, लेकिन आपको लग रहा होगा कि ऐसा ही फेंक दिए, तो ऐसा बात नहीं है। इसमें जो क्या होता है कि आप जाइए किसी क्रोम ब्राउजर में और वहाँ पर सर्च कीजिए एस डब्ल्यू पी कैलकुलेटर, और एस डब्ल्यू पी कैलकुलेटर में जाकर और इस शेड्यूल को आप वहाँ भर के और देख लीजिए, एक भी रुपया इधर उधर नहीं होगा। तो ये है एस डब्ल्यू पी का कमाल, आप यहाँ पे इन्वेस्ट करके और अपना लाइफ अच्छी तरह से निकाल सकते हैं। और वह म्यूचुअल फंड जो होने वाला है वह म्यूचुअल फंड कौन सा है, तो ये चीज़ मैं अब आपको बता देता हूं। तो यह म्यूचुअल फंड है S B I equity hybrid fund, S B I equity hybrid fund. तो इसी म्यूचुअल फंड के बारे में अभी तक मैं चर्चा कर रहा था। S B I equity hybrid fund में आप एस डब्ल्यू पी प्लान करके अपना जीवन आप आराम से निकाल सकते हैं। तो दोस्तों यह वीडियो कैसी लगी, वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करके जाइए, अपने दोस्तों के साथ शेयर भी कीजिए, और यदि इस चैनल पर पहली बार आए हैं तो मैं रिक्वेस्ट करूंगा कि चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि इसी तरह के इंटरेस्टेड वीडियो आपको मिलती रहे। तो चलिए मिलेंगे अगले टॉपिक पर, तब तक के लिए जय हिंद।